अगर बात करें आज के टॉपिक की तो आज है हमारे पास 10,000 के नीचे के बेस्ट स्मार्टों चलिए शुरू करते हैं हमारे लिस्ट में 6 स्मार्टफोन है अब बात करें अगर 6 नंबर वाले फोन की तो वो है रेट्मी के तरफ से आने वाला रेट्मी एक स्पेसिफिकेशन्स के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.22 इंच की HD प्लस दिस्प्ले स्नाप्रागन का 439 का ओक्तो को प्रोसेसर मिलता है 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है वह भी 18 वाट के फास्ट चारजिंग के साथ 12 प्लस 2 मेगापिक्सल्स का दो रेयर कैमरा 8 मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा फिंगर प्रिंट स्कानर और फेस अनलॉक का फीचर भी मिलता है इसमें राम इसमें 4GB और रोंग 64GB की मिलती है कीमत की बात करें तो 9000 का आता है ये अब बात करें अगर पांचवे नंबर वाले फोन की तो वो है रियल्मी का रियल्मी C3 स्पेसिफिकेशन्स के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.5 इंच की HD प्लस डिस्प्लेइ हीलियो का G70 OctaCore प्रोसेसर मिलता है 5000 इमेज की बड़ी बैटरी मिलती है इसमें वह भी 10 वाट के चार्जिंग के साथ 12 प्लस 2 मेगा पिक्सल्स का दो रेर कैमरा 5 मेगा पिक्सल्स का फ्रंट कैमरा फेस अनलॉक का फीचर भी मिलता है इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता इसमें राम इसमें 3 GB और रोम 32 GB की मिलती है कीमत की बात करें तो यह 9000 का आता है अब बात करें अगर चौथे नंबर वाले फोन की तो वो है मोटरोला का मोटरोला G8 पावर लाइट स्पेसिफिकेशन्स के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.5 इंच की HD प्लस डिस्प्लेइ हीलियो का P35 Octa-Core प्रोसेसर मिलता है 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है इसमें 10 Watt के चार्जिंग के साथ 16 Plus 2 Plus 2 Megapixels का 3 rear camera, 8 Megapixels का front camera, face unlock और fingerprint का feature भी मिलता है इसमें RAM इसमें 4 GB और ROM 64 GB की मिलती है कीमत की बात करें तो यह भी 9000 का आता है अब बात करें अगर तीसरे नंबर वाले फोन की तो वो है Realme का Realme 5i Specifications के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.5 इंच की HD Plus डिस्पले Snapdragon 665 Octocore प्रोसेसर मिलता है 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है इसमें 10 Watt के चार्जिंग के साथ 12 Plus 8 Plus 2 Plus 2 Megapixels का 4 rear camera, 8 Megapixels का front camera, face unlock और fingerprint का feature भी मिलता है इसमें RAM इसमें 4 GB और ROM 64 GB की मिलती है कीमत की बात करें तो यह 10,000 का आता है अब बात करें अगर दूसरे नंबर वाले फोन की तो वो है Realme का Realme ना जो टे ने Specifications के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.5 इंच की HD Plus डिस्पले MediaTek Helio G70 Octocore प्रोसेसर मिलता है 5000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है इसमें 10 Watt के चारजिंग के साथ 12 Plus 2 Plus 2 Megapixels का Triple Rare Camera, 5 Megapixels का Front Camera, Face Unlock और Fingerprint का फीचर भी मिलता है इसमें RAM इसमें 3 GB और ROM 32 GB की मिलती है, कीमत की बात करें तो यह 9000 का आता है, अब बात करें अगर पहले नंबर वाले फोन की तो वो है Lenovo का Lenovo K10 Note Specifications के बात करें तो इसमें आपको मिलती है 6.3 इंच की Full HD Plus डिस्पले, 10,000 के अंदर यही एक फोन है जो की Full HD Plus डिस्पले देती है Snapdragon का 710 OctaCore Processor मिलता है साथ में Adreno का 616 का GPU मिलता है, 4000 mAh की बैटरी मिलती है इसमें, 18 Watt के Fast Charging के साथ, 16 Plus 5 Plus 8 Megapixels का Triple Rare Camera, 16 Megapixels का Front Camera, Face Unlock और Fingerprint का फीचर भी मिलता है इसमें RAM इसमें 4 GB और ROM 64 GB की मिलती है, कीमत की बात करें तो यह 10,000 का आता है, बस इसमें एक कमी यह है कि इसमें Hybrid Sim Slot मिलती है इस सेग्मेंट में सबसे अच्छा फोन यही है, यह सारे फोन की खरिदने की Link description में दिया हुआ है, आप बहां से खरीद सकते हो, आशा करता हूँ कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा, निचे जाके सब्सक्राइब के बटन को लाल कलर से ग्रे कलर कर दो, वीडि झाल